नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों की। तो वीडियो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके का ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना है, अगर आप लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षा पीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन की जो पुस्तक है वो मार्केट में आ गई है। ऑनलाइन भी मिलती है, ऑफलाइन भी मिलती है। जिस तरीके का पीईटी का सिलेबस है उसी के हिसाब से संपूर्ण गाइड तैयार की गई जिसमें बाईस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न है और उनकी उचित व्याख्या भी यहाँ पर दी हुई है। अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरा सिलेबस के हिसाब से ये जो पुस्तक है वो तैयार की गई है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज की जो सबसे पहली सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। मैंने लगभग चार घंटे पहले एक वीडियो बनाया था उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का, जिसमें मैंने आप लोगों से बताया था कि बहुत सारे विद्यार्थी ये मांग कर रहे हैं कि टीजीटी की जो यूपी ट्रिपल एस की जो पीईटी की परीक्षा है उसकी जो आवेदन की जो लास्ट डेट है उसको बढ़ाया जाए, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी आवेदन कर नहीं पा रहे हैं। जो विद्यार्थी आवेदन कर चुके हैं वो लोग फीस जमा नहीं कर पा रहे हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों की मैंने ईमेल्स भी दिखाई थी जो उन्होंने कंप्लेन किया था यूपी ट्रिपल एस में और उनका जवाब भी आया था कि इसके बारे में विचार किया जाएगा। फाइनली आज इसके बारे में मीटिंग हो रही थी और मैंने आप लोगों से बताया भी था कि इसका जो है संज्ञान ले लिया है, आज जरूर कोई ना कोई निर्णय लिया जाएगा। लेकिन निर्णय तो लिया गया है, निर्णय लेकिन काम का नहीं है। आवेदन की जो लास्ट डेट है वो बढ़ाई नहीं गई है, लास्ट डेट नहीं बढ़ाई गई है, लेकिन जो विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं फीस जमा करने के लिए उनको मौका दे दिया गया है 25 तारीख तक। यहां पर आप लोग देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से आज मीटिंग के उपरांत जारी की गई एक नोटिस को। तो ऐसे तो बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो आवेदन ही नहीं कर पाए हैं। लगभग डेढ़ दो लाख विद्यार्थी ऐसे हैं जो अभी तक आवेदन नहीं कर पाए। चूंकि पिछले ये आज की बात नहीं है, कल भी विद्यार्थी आवेदन नहीं कर पा रहे थे और परसों भी। लगभग तीन दिन से वेबसाइट पूरी तरीके से ठप है और इसको भी संज्ञान में नहीं लिया उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने। उसने शायद सोचा होगा कि सत्रह लाख आवेदन हो चुके हैं और सत्रह लाख बहुत है, अगर ज़्यादा विद्यार्थी हो जाएंगे तो परीक्षा कराने में मुश्किल होगी, और उसने पहले ही छटनी कर दिया। छटनी के लिए तो ये परीक्षा हो रही है, लेकिन इन विद्यार्थियों को मौका दिया जाना चाहिए था, चाहे वो दो या तीन दिन का मौका ही क्यों ना दिया जाए। यानी कि वेबसाइट जितने दिन खराब रही है केवल उतने दिनों का ही मौका दिया जाए इन विद्यार्थियों को। फिलहाल आप लोग देख लीजिए जारी हुई इस प्रेस विज्ञप्ति को, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ये प्रेस विज्ञप्ति है जिसमें लिखा हुआ है सम्मिलित अर्हता परीक्षा पीईटी 2021 हेतु पंजीकरण की अंतिम तिथि 21 जून में कोई भी परिवर्तन नहीं, परंतु जिन अभ्यर्थियों द्वारा पंजीकरण की अंतिम तिथि तक अपना पंजीकरण करा लिया गया है वे आवेदन शुल्क 25 जून तक जमा कर सकेंगे। अपने आवेदन को अंतिम रूप से दिनांक 25 जून 2021 तक सबमिट भी कर सकेंगे। आयोग द्वारा दिनांक 21 जून 2021 को साढ़े तीन बजे तक प्रारंभिक अर्हता पीईटी 2021 हेतु पंजीकरण आवेदन शुल्क जमा कराए जाने व आवेदनों के अंतिम रूप से सबमिट किए जाने की स्थिति की समीक्षा की गई है। उल्लेखनीय है कि उक्त समय तक कुल छब्बीस छब्बीस लाख पंचानवे हजार पाँच सौ उनतालीस पंजीकरण किए जा चुके हैं, जबकि सत्रह लाख छाछठ हजार आठ सौ छप्पन अभ्यर्थियों द्वारा अपना आवेदन अंतिम रूप से सबमिट किया जा चुका है। इस प्रकार पंजीकृत अभ्यर्थियों व अंतिम रूप से आवेदन सबमिट कर चुके अभ्यर्थियों की संख्या में काफी अंतर है। इस संबंध में एनआईसी द्वारा ईमेल संख्या 21 जून 2021 द्वारा सूचित किया गया है कि यह अंतर विभिन्न बैंकों से आवेदन शुल्क के अंतरण में लगने वाला समय के कारण है। आयोग द्वारा प्रकरण पर समग्र रूप से विचार करते हुए अभ्यर्थियों के हित को ध्यान में रखते हुए निर्णय लिया गया है कि लास्ट डेट जो आवेदन की है, पंजीकरण की है, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया जा रहा जाएगा 21 जून तो 21 जून। परंतु यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा अंतिम तिथि के पूर्व अर्थात 21 जून की मध्यरात्रि तक अपना पंजीकरण करा लिया जाता है, लेकिन वह बैंक स्तर पर लगने वाले समय के कारण आवेदन शुल्क जमा नहीं कर पाता है, तो आवेदन शुल्क जमा करने की जो लास्ट डेट है उसको बढ़ाकर बढ़ा दिया गया है। 25 जून तक विद्यार्थी जो है रात को जो आवेदन शुल्क है वो जमा कर सकता है। ठीक है, आवेदन पत्र में संशोधित अंतिम तिथि पूर्ववत जो है वो फाइनल सबमिशन की वो 28 जून ही रहेगी। पुनः स्पष्ट किया जाता है, यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा दिनांक 21 जून 2021 की मध्य रात्रि तक अपना पंजीकरण नहीं कराया गया है तो उसके द्वारा प्रारंभिक अर्हता यानी पीईटी 2021 हेतु आवेदन नहीं किया जाएगा। सचिव उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। तो ये यूपी ट्रिपल एस सी ने आज क्लियर कर दिया है और सुबह के समाचार पत्रों में भी जानकारी दे दी गई थी कि जो पीईटी जो लास्ट डेट है वो बढ़ाई नहीं जाएगी। इसलिए आज के लिए आज का टाइम है अभी आपके पास छः सात घंटे का, इसलिए आप लोग ट्राई करते रहिए। रात तक अगर रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो वही बड़ी बात है। रजिस्ट्रेशन के बाद में फीस इत्यादि और फाइनल सबमिशन आप लोग 28 तक, फीस 25 तक जमा कर सकते हैं। कुल मिलाकर के यूपी ट्रिपल एस सी का हमेशा की तरह अड़ियल रवैया इस बार भी है और विद्यार्थियों को वो कोई भी बात कभी नहीं सुना है और ना ही वो आज सुन रहा है। और तैयारियां तो वो ऐसी कर रहा है जैसे पूरी पचास हज़ार भर्तियां वो इन्हीं दो महीनों में कर देगा। फिलहाल अगली जो सूचना है वो है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षा JE 2016 2018। जानकारी ये मिल रही है कि इन विद्यार्थियों को कोई जानकारी नहीं दी जा रही है और ये कुछ विद्यार्थी लगातार पीके भवन जा रहे हैं। दो तीन दिनों से इन विद्यार्थियों की फ़ोन कॉल्स आए मेरे पास। इन विद्यार्थियों ने मुझे बताया है कि सर हमारी परीक्षा के बारे में कहीं भी कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही है कि आखिरकार हमारी परीक्षा कब होगी। JE 2016 और 2018 इनका जो प्रकरण था ई डब्ल्यू एस वाला वो तो बताया जा रहा क्लियर हो गया है, लेकिन परीक्षा की तैयारी के बारे में, परीक्षा कब तक होगी इसके बारे में चयन बोर्ड की तरफ से कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही है। इसी के बारे में विद्यार्थी धरना दे रहे हैं, वहां पर हंगामा कर रहे हैं और इसके बारे में टीवी समाचार पत्रों में भी सूचनाएं आ रही हैं।
फिलहाल JE की परीक्षा कब होगी, क्या होगी, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी जा रही है और विद्यार्थी मांग कर रहे हैं कि इनकी जो परीक्षा की जो डेट है वो जल्द से जल्द घोषित की जाए। तो ठीक है दोस्तों, फिलहाल ये हो गया आज का वीडियो। और एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं कि यूपी ट्रिपल एस सी में आज मीटिंग समाप्त हो गई है और जो नोटिस है वो जारी कर दी गई है। नोटिस में स्पष्ट कर दिया गया है कि पीईटी की जो लास्ट डेट है वो नहीं बढ़ाई जाएगी। फीस जमा करने की जो लास्ट डेट है वो बढ़ा दी गई है। 25 तारीख तक विद्यार्थी जो है फीस जमा कर सकते हैं, फाइनल सबमिट 28 तारीख तक कर सकते हैं। और JE 2018-2016 के जो विद्यार्थी हैं वो अपनी परीक्षा की जो तारीख है वो घोषित करने की मांग कर रहे हैं। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। एक बात और बता दूं कि जिन विद्यार्थियों ने अभी भी target with P S Parihar app को डाउनलोड ना किया हो तो target with P S Parihar app को जरूर डाउनलोड कर लें या target with P S Parihar dot com website को देख लें। भारत की लगभग सभी प्रतियोगी परीक्षाओं, सभी विश्वविद्यालयों की प्रवेश परीक्षाओं की टेस्ट सीरीज सभी भाषाओं में उपलब्ध करा दी गई है।